नमस्कार मैं हूँ दिबांजी मुईत्रा इसके बावजूद भी वे अंबाती राइडू जैसी प्रतिभाओं को उचित मौका नहीं दे सके कितनी शर्म की बात है जबकि खिताब जीतने के लिए दिल का होना अधिक महत्वपूर्ण है गंभीर के बाद पूर्फ क्रिकेटर विरेंद्र सहवाग भी राइडू के रिटार्मेंट पर बेहत दुखी दिखे सहवाग ने ट्वीट कर लिखा है अंबाती राइडू के लिए विश्वकप से अंदेखी निश्चित तोर पर काफी पीडा दायक रही होगी सहवाग के ट्वीट पर दसकिन डॉक्टर नाम के ट्वीटर यूजर ने लिखा है एक और ट्वीटर यूजर ने लिखा है अंबाती राइडू क्रिकेट के सभी प्रारूपों से रिटायर हो गए है कुछ 3D Glasses इतने महंगे होते हैं कि आपके करियर के लिए महंगे साबित होते हैं धन्यवाद और भविश के लिए शुब कामना है एक और ट्वीटर यूजर ने लिखा है BCCI अंबाती राइडू के रिटार्मेंट की पुष्टी के लिए ट्वीट नहीं करेगा क्यूकि 3D Glass की ट्वीट ने MSK प्रसाद और सभी चैन समिती के सदस्यों का इगो बढ़ा दिया है जिसमें BCCI अध्यक्ष और BCCI परिशत के सभी सदस्य भी शामिल है पत्रकार निशांत चतुरवेदी ने ट्वीट किया है अंबाती राइडू ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से सन्यास की घोशना की संभवता 3D चश्मे पर किया गया ट्वीट उनके करियर पर भारी पड़ गया सोशल मीडिया पर अंबाती राइडू के जिस 3D चश्मे वाले ट्वीट की बात हो रही है वो ट्वीट राइडू ने 16 अप्रेल को किया था इससे पहले वर्ल्ड कप के लिए टीम का ऐलान किया गया था चैन करताओं ने अंबाती राइडू की जगा और राउंडर विजय शंकर को टीम में चुना था राइडू पर विजय शंकर को तरजीह दे जाने पर मुख्य चैन करता MSK प्रसाद ने शंकर को 3-dimensional प्लेयर बताय था यानि बैटिंग, बोलिंग और फिल्लिंग तीनों में परफेक्ट विजय शंकर के चुने जाने पर अंबाती राइडू ने तंज भरे अंदाज में ट्वीट कर कहा था कि वर्ल्ड कप देखने के लिए अभी-भी 3D Glasses के नए सेट के लिए ओरडर दिया है राइडू के इसी ट्वीट को उनके फैंस वर्ल्ड कप के लिए नहीं बुलाए जाने की सबसे बड़ी वजह मान रहे है राइडू के फैंस का मानना है कि उनके तंज भरे ट्वीट से मुख्य चैन करता MS के प्रसाद समेत चैन समिती के बाकी सदस से भी नाराज है शायद इसी लिए पहले तो वर्ल कप के लिए राइडू की जगह विजह शंकर को टीम में जगह दी गई जो वर्ल कप में कुछ खास नहीं कर सके और चोट के बाद वापस लोटा है इसके बाद जब विजह शंकर की जगह स्टैंडबाई प्लेयर में से किसी एक को बुलाने की बात आई तो टीम मैनेजमेंट इस बार भी राइडू को इगनोर कर एक भी वंडे नहीं खेलने वाले मयंक अगरवाल को सीधे वर्ल कप जैसे बड़े टोर्नमेंट के लिए बुला लिया इसी के साथ राइडू के वर्ल कप में खेलने की आखरी उम्मीद भी खत्म हो गए जिसके बाद 55 वंडे खेल चुके 33 साल के राइडू ने क्रिकेट के सभी फॉर्माट से सन्यास का ऐलान कर दिया और चुके 24 वणने अविये लिए बूहे खेल्ड़े के विए्यूर्ण वाण वे खेले खेलेन खेलाइड लिए थे 새वी खेलाइड टोर्या मी Remex वोग इकट मैंट रिए पिक्क माइब उन्हाओ करें, फ्र फिए जडिवानाम है। है लिन अजावा मनेलने उड्या प्कार में एपेंदेरा रेखल Спिया कोम Q कि अज़ आप्टेशों अंज लागब घगवाच्टी फिर इन अज़ निज़ों इन दिती मेरा गार्ट इंज़ी तो इपक्ति है अगवार्ट इट प्रेन अखा रग्माल्यू इर अज़ अज़ घर इंज़ पाँ पक्ति हैं इट अज़ इस खर इतोड़ कर अन्ज़ we might encounter in England, he might bowl a bit, and he is a fantastic fielder. That's the thing that went in favor of Vijishchenk. मुझर्य अबज़ियस वी is a batsman who can bowl. मुझर्ष वी अबज़िय दोप्टन है भी आट लिवे भीपन्वें? भी are looking at him at number four, and we are also looking at, and we have with Dinesh Kartik in, and also Kedha Jadaw in there. So we have plenty of options at that number four right now. आते हैं, आते हैं से नात्ता हैं, या जा से से नहीं मेंगि की पनीज नहीं है नहीं है, या की प्रीजी अःमाटकु में जात्यों की जात्यों की लिए जडिए टाइ। वो तक विजिव मेंगत विजिव एंगे उन्माट। इनको़ विजस्योश का विजस्योश करए कौश। विजस्योश के विजसोटे से जिए झाली के विजसक पॉएट झाली एंग प्रेश्म आजू प्राइबो स्वेस्ट आजू और मॉन्स पेस्टेश्टर तूम्स टीज पेस्टेश्ट हैंगा। I think we have this luxury of seven bowlers. So I think we have covered all the bases that way if you look at it. And I am sure this is one of the most balanced sites that we have produced. Yes, Khalil Ahmed का नाम भी इसक्षिशन आया, उसके साथ-साथ-साथ-साथ-साइनी का नाम भी इसक्षिशन आया. So they will be in their own and if the need arises, definitely one among them will be picked next. Yeah, are there any reserve on status there? And what is the most challenging recommendation for you in your career so far or in your career so far? Well, we have been planning soon after the completion of the Champions Trophy for this. But let me frankly tell that in the last month or so, there were a couple of places which, you know, which have really cropped up like Vijay Shankar. Any reserve? Yeah, we do have reserves. We will let you know in that. Excuse me? Yes, it was discussed and I don't think that was the point. The point that was discussed is that Vijay Shankar will bat at No. 4 and so is Keda-Jadav. And we also have a role for KL somewhere at the top of this. Do we see KL as a reserve opener or can we come at No. 4 also in the middle of the order? To begin with, he will be only a reserve opener. If need arises, it all depends upon the team management squadron. I think that's what the team management along with Patrick is looking into it. The workload management program is going on. He's constantly in touch with the physios of IPL franchises. Two questions. I think changes can be made to the sport until the 23rd game, even if there are no injuries, right? So, do you think IPL form will, if the remaining matches will play a role in that? And the second one, the main players who have been playing a lot of the national figures since last year, are any of them likely to be given some kind of rest in the remaining matches? Well, your first question is about changes in the team. It all depends upon if somebody is injured. Otherwise, since you have announced the site, we all discussed and debated and felt that this is the best possible team that can give us the best possible results. So, there is no point in changing unless somebody is injured. And with regard to the second point, I have already told that there is a workload management program going on. Our trainer and physios are constantly in touch with the trainer and physios of respective IPL franchises. Have all these players have been on the junior test and were there any players who were not considered to have failed the junior test? No, there is a program that is going on. Every quarter they are doing some sort of a test. So, everybody is fit and fine as far as that is concerned. No, nothing left. Nothing left. No.